दर्शकों, हर हर महादेव, आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। अक्सर देखा जाता है कि लोग अपने जीवन में धन की समस्या से जूझते रहते हैं। आज के इस समय में धन की आवश्यकता हर किसी व्यक्ति को होती है, लेकिन जब हम कड़ी मेहनत करते हैं, कड़ी तपस्या करते हैं, बहुत अधिक मेहनत करने के बाद भी जब हमें धन की प्राप्ति नहीं होती है तो हमारे घर में अनेकों तरह की समस्याओं का हमें सामना करना पड़ता है। घर में कलेश बढ़ जाता है, पारिवारिक संबंध खराब होने लगते हैं, धीरे धीरे करके घर के सदस्यों के बीच मतभेद पैदा होने लगता है। यह सब होता है धन की कमी के कारण। आज हम आपको पूजनीय गुरुजी का श्री शिव महापुराण कथा में धन प्राप्ति के लिए उपाय बताया है। धन प्राप्ति के लिए आप कौन सा उपाय कर सकते हैं? बड़ी मेहनत करने के बाद भी उन्हें धन प्राप्त नहीं हो पाता है। अगर धन आता भी है तो जल्दी ही समाप्त हो जाता है। घर में धन रुकता नहीं है, टिकता नहीं है। ऐसी समस्याओं के लिए पूजनीय गुरुजी ने शिव महापुराण कथा में बेलपत्र का एक उपाय बताया है। इस उपाय को करने से महादेव की कृपा बरसेगी और माँ लक्ष्मी का स्थायी रूप से घर में वास होगा। यदि आप भी इस उपाय को जानना चाहते हैं मित्रों, तो हमारे चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले प्राप्त होगा। और पूजनीय गुरुजी के शिव महापुराण कथा में बताए गए नए-नए वीडियो हम रोज ही आपके लिए डालते हैं। तो चलिए जानते हैं इस उपाय के बारे में। बेलपत्र जिसको करने के लिए आपको क्या करना होगा, सोमवार के दिन स्वच्छ वस्त्र धारण करके स्नान आदि से निर्वृत्त होकर पास के किसी भी शिव मंदिर में जाकर पवित्र मन से एक बड़ी बेलपत्र पर लाल चंदन लगाकर शिवलिंग पर आपको क्या करना है, चिपका देना है या फिर अर्पित कर देना है। इसके बाद शिवजी से अपनी धन से जुड़ी समस्याओं के विषय में प्रार्थना करनी है। शिवजी आपकी कामना को अवश्य ही पूर्ण करेंगे। पूजनीय गुरुजी धन प्राप्ति के लिए एक और उपाय भी बताते हैं कि आप गणेश चतुर्थी के दिन गणेश जी के मंदिर में दीप दान करते हैं तो आपके घर में धन की कभी कमी नहीं होती है। और यदि आपके घर में धन आता है और टिकता नहीं है तो ऐसी परिस्थिति में भी गणेश चतुर्थी के दिन आपको गणेश जी के मंदिर में जाकर दीप का दान करना चाहिए।
यह तो सभी को पता होगा कि गणेश जी की माता पार्वती हैं और शिव जी के पुत्र हैं गणेश जी। गणेश जी की दो पत्नियां हैं जिनका नाम रिद्धि और सिद्धि है, जिसका अर्थ होता है सुख और संपन्नता। गणेश जी का एक नाम विघ्नहर्ता भी है। इसके अलावा भी आप मंगलवार के दिन शिवलिंग पर पके हुए चावल, जो चावल हम बना लेते हैं, उस चावल को पकाकर चावल से ढककर सात बेलपत्र शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देने हैं। इसके बाद घर में माँ लक्ष्मी का वास बना रहेगा और आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। यदि तीन उपाय में से आप कोई एक उपाय भी करते हैं तो यकीन मानिए माँ लक्ष्मी का आपके घर में स्थायी रूप से वास अवश्य ही होगा। धन्यवाद दर्शकों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।